शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें हाँ बोलो ये तुमने क्या किया जया चुपचाफ शादी करनी ये मसी से तो हीना किया इंक पापा पंची तरह से जानते होड़े उनके लिए पैसा ही सब कुछ है इसे भी तो वो तुम्हारे लिए भी नहीं माने और मेरा पंदा बादिया है इस आध्मी से इस आध्मी के पास सिर्फ पैसा है और कुछ भी नहीं और पापा की बेटी को पैसे वाला पसंद आ गया इसलिए तुमने मुझे फोन नहीं किया ना अना, उचसे मेरा फोन छींग लिया था, विदाई के वख मुझे मेरा फोन वापस किया है, और क्या अच्छा लगा हाँ, तुमने देखा है मेरे हस्बन को, मुझे तो उसकी शकल देखने कभी मन नी करता है, अब कोई फायदा नहीं है जया, खुश रहो अपनी शादी तो सुनो, अरे कहां तुम भी आज को गमाने में बहुंगे डाल के बठी है, अटा दी चुँ, अच्छा, मतलब आप चाहती है कि हम अपने हाथों से भूंगो टटाए हैं, चीक है, बात है, बहुत खुबसूरत है हम, और ऐसी खुबसूरती पर, एक स्वीट सा तौफ़ा तो बनता है, एन्हें? लाइट अन है, ठीक है, लाइट बन बन करते हैं, आप, पहले दूद पील देजिए, अरी एक रिवास तुम्हें ना, रिवास है, अगर नहीं पीएंगे तो, हमारे आने वाली जिन्दगी में कुछ आशूब हो सकता है, तुम्हारे लिए कुछ पी, बसूम्हारे लिए, तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए, अरी इच शक्नेट ना, पेमारे लिए, प्लूदॉए, अरुतец região, अश्म्हारे लिए, तुम्हारे स्कतोरर अने भी, अदैजेra स्का आश Must. सर बहुत भारी सा लग रहा है हो जाता है शादी की बागदोर में धकान हो जाती है आप एक काम करिए आराम कर लिजे कर लिजे ले आराम कर लो हैं कर इतने धक्यों हुए थे लेकिन फिर भी हमारी सुहागराथ को यादकार बना दिया अपने अपने पहली रात में कोई इतने शरारत करता है क्यों ये क्या बोल रही है जया मुझे दो कुछ भी आद में हेरे उठ गई तो अब जली से एक नन्ना से लल्ला दे दो पिसा समा को अच्छा जली से तयारों को किच्छन में आ जाने आज तुम्हारे हाथ से बनी हुई खेर की भोग लगेंगे बगवान जी को और थुरा जल्दी आना बेटा सिर्फ सबा ग्यारा बजे तक का मूरत है बस में हाट कराए सुना बनने क्या काम उल्ली उन्हेक लल्ला चाहिए धन्ना सा क्या करते है चुड़ो मजे अरे वाते हैं तुम्हारे एक किस तो बंता हाँ अची वोसे बद्बू हारी है पहले जाके प्रश्तो करके आए है मैंना हांके आती हुआ यह लड़की अभी तक क्यों नहीं आई हां अरे मुरत का समय निकले जा रहा है जाया बेटा जल्दी आओ बेटा विकास अई बहु क्या कर रही है अब नहाने गई है मा अरे एक घंडे से उपर हो गया अभी तक वो नहीं आई मैं क्या बोलू मा यह बगवार साड़े दस बत चुके है यह जया पता नहीं क्या कर रही है अरे शो मुरत बीता जा रहा है वो कब आएगी कब खीर बनाएगी और कब मैं भगवान जी को भूक चड़ाओंगी जया बेटा जया जल्दी करो बेटा देर ही हो रही है आजाओ हा गई भव जी कितने देर लगा जी तो ले सिरफ दस मिनिट रह गए शो मुरत को पार होने में वो माजी मैं तो जल्दी आने वाले थी तो कि वो बास्रों इतना गंदा था ना कि मुझे साफ करने में देर लग गई ठीक है ठीक है पहले दूद उबालो और यो चावल पड़े ना खीर वाले उसे जाके दोलो जाए ठीक है अरे बहुत दूल गया चड़ा दो उसे नहीं माजी अभी इसे और धुलना पड़ेगा ए बगवान तुम्हारे चावल दोने के चकर में सारदोत गिर गया अब पताने क्या अशुप होने वाला है घर में माजी एक पार में एक ही काम हो सकता है ना ऐसा नहीं होता है बहु एक अच्छी ग्राणी की नजर घर के हर जगा पे होनी चाहिए आप दी तो यहीं पर थी ना आप बन कर देती गैस तुम समझती क्यों नहीं बहु आज का खीर बनाने का काम घर की नई बहु का होता है अगर मुझे बनाना होता तो मैं कब का बना देती वीज यह रस्मो रिवाजना मुझे नहीं समझ में आती आप मुझसे यह सब करने के लिए मत कहिए अभी बार बार चावल धोना बन कर रहो तो और खीर बनाओ अगर तुम्हें केशिन में टाइम लगता है तो बातरूम से तुम्हें जल्दी निकलना चाहिए था ना मेरा काम करने का अपना तरीका है माजी मुझे सब काम आते हैं मैं किसी के सिखाने से अपनी काम करने का तरीका चेहिज नहीं कर सकती यह क्या तरीका है अपनी सांस से बात करने का तुम्हारे घर में किसी ने तमीज नहीं सिखा ही, तुम्हारे माने तुम्हारे माने तुम्हारे तमीज नहीं तुम्हारे माने तुम्हारे तुम्हारे माने तुम्हारे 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 तु मेरे बात नहीं कर नहीं जाया तुम जानती हो ना मेरी इम्पार्टेंट है मैंने सॉरी कहा ता अंसिर? अब अब और तुम चाहते हो तो एक बर फिर सेंसे सॉरी कहा देंगे लिकिन वो भी तो मेरी बात नहीं सुन रही थी ना अरे बाबा, वो तुमसे बड़ी है, तुम्हें हमेशा समझ के लेना चाहिए और वैसे भी मा की तुरवित आजकल ठीक नहीं रही थी अस तुमा की पेशेंट है तुम्हें उनका खाज धियान रखना चाहिए चाहिए ठीके आज से ममेजी की सारी जिम्हेदारी मेरी से उनका ध्यान उनकी बहू रखे गी यह ही ना बाट मुझे तो पता है कि उनकी बहू दुनिया की सबसे नंबर बन बहू में है आँ, बीवी भी नंबर बन सकती है बस फुरी समिचधारी की कभी है तुम्हें पता है नंबर वन बीबी कैसे बनते हैं? हम? मैं बताता हूं हां? बोलो अरी? वहाँ.. वहाँ किसीने नॉप किया? जा के देखो ना उपर.. टाइस के दर्वाजा खुला तो नहीं है भारे डॉर लॉक दे देखो अगर डॉर ओपन रह गया तो फिर माजी मुझे ही ब्लेम करेंगी और मैं नहीं चाहती माजी मुझे ब्लेम करें प्लीज चाहूं ठीक है बापा हलो कैसे हो? अरे मा तो यहां बाहर क्यों बैठी है? यह जाकर बहू से पूछ सुबह से पता ने क्या साफ सफ़य में लगी हुई है शाम होने को आई है अभे तक उसकी सफाई खत होने का नाम ही ने ले रही है ठीक है जया यह जूते पहन के क्यों अंदर चलिया है तुम्हें पता है ना बाहर कितने जूम्स होते सारी जूम्स लेकर तुम घर के अंदर चलिया है मैं पूरे घर की डीप क्रीनिंग करें तुम्ही पता है और तुम आज के बाहर ना तुम यह जूते अपने बाहर उतारना और तुम्हारा बैग बिना सेनिटाइज की घर के अंदर नहीं आना चाहिए ठीक है अभी तुम बाहर जाओ मैं घर की सफाई करी हूँ मुझे थोड़ा टाइम और लगेगा जब मैं बोलूँ की तब घर के अंदर आनो अरे जाओ चीए अब जाओ तुझे भी निकाल दिया ना मुझे भी यह सुबे से बिठा कर रखा है पताने ऐसी कौन सी गंदगी के सफाई कर रही है अरे अजीब है बिल्कुल अजीब है वो सच के अजीब है जया साफ हो गया ग्लास साफ हो गया और भी काम पड़ा हुआ है अभी विकास अपने दोस के साथ आता ही होगा अरे आओ आओ नमस्ते अंटी जी आँ जी टेरा मा यह प्रकाश है अभी अभी हमारे अप्से में नहीं जवेनी भूई और प्रकाश यह हमारी पुझे नी और आदरनी है और यह जया मेरी यारी सी सूइट सी पत्न आँ आँ बैठो बैठो आँ एक मिनट अरे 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 जय क्या रही हो फिर वही बात आप लोग वहर से आये हैं पता नी कहा कहा से घूमके आयोंगे कितने सारे जर्म सप्रे साथ लेकर आयोंगे बैसरताक करना तो जरूरी है ना अब चलिए हैंड वाश कर ले आँ चलिए चलिए देख रहा है उसके बेवकूफियां अरे मा मुझे तो इस बात का टेंचे ने गई वह एक गंड़े तक प्रकाश के हाथ ना दलवाती रहे मेरे पास एक प्लान है हम दो भाग चागो बेवकूफ हो तुम अरे पगली हाथ में आए मौके को मुफ्त में गवाना नहीं चाहिए अगर वो इतना ही पैसे वाला है तो उससे अच्छा खासा अमाउंट लेकर डिवोर्स के पेपर पे साइन करना बिजारा बत्ता अले मन आई बास समझ में समझ गई अब मैं लोगों को इतना परिशान करूँगी इतना परिशान करूँगी कि तहुराकर ही आदमी खुद ही मुझे डाइवोर्स देदेगा देखो मैं कैसे पहुँच किया तुमारी सैसुरा मैं दो से इंसार करी थी और आज जाकर मिले यह तो बज़ शुरुवात है अब मज़ा करेंगी अरे खाना शुरू करो गई मैंने भी हाथ दोली थे हाथ सच में है न मा हाँ हाँ उससो दोली यहाँ यहाँ वाह च्या खुझदू है खाने की जरूर अंटी जी आपने खाना बनाया होगा आज सारा खाना जैया ने बनायए मैं तो सिर्फ का हाथ बढ़ा रही थी वाकवी मेरा खाना बहुत टेस्टी है मेरे तो मन कर रहा है कि मैं रूज़ आकर खाना का किला है अरे भाझे रूज़ रूज़ चुट्टी कान लेगी तुमे आफिस भी तो आना है लेकिन हाँ चुट्टी कि तुम चाहो तो यहां आ सकते हो मुझे असिच भी कर ले ना और जया के हाथ का खाना भी खा ले रहा हूँ? इतनी जल्दी दुआ कबूल हो गई. आपने सच कहा है, सर. मैं तो कायल हो गया हूँ भाबी के हाथ के बने खाने का. मैं जरूर आउँगा, सर. और आपके काम के सारे बोज़ को मैं हलका कर दूँगा. अरे पहू जल्दी करो, देखो बड़ी मुश्किल से एपॉइंट्मेंट मिला है डॉक्टर का. देर हो जाएगी जल्दी करो, आओ जल्दी. ममी जी. है? वो मेरे बातरूं का जो वाइट साबून है, वो किसी ने यूज़ किया क्या? मैंने यूज़ किया है. अब कैसे यूज़ कर सकती है? अब साबून से मैं अपने नहने का साबून दोती हूँ और आपने उसे यूज़ कर लिया. बहू, तुम्हारा दिमाग तो ठीकाने पे है? हा? क्या बोल रही हो तुम? साबून से कोई साबून को साफ करता है? बहू, मेरी पचास साल की जिंदगी में पहली बार ऐसा सुन रही है. अच्छा वो सब छोड़ो, बाद में आकर नहाना. देर ही हो रही है वरना डॉक्टर सब चले जाएगी. बिना नहाय तो मैं घर से एक कदम भी बाहर नहीं रखने वाली हूँ. हाइजीन मेरे लिए तब से जादा इंपॉर्डेंट है. अरे आदते भी बिल्कुल अजीब ही है. अरे जल्डी करो ना देर हो रही है. देखो मैं तुम्हारा भी चेक अप कर वहाँ. मा, दवाईया टाइम पर लिया करो. और हाँ, डॉक्टर ने कहा है ना, कि जितना आराम करोगी उतना अच्छा. अब आराम. देटा, हमारी तो किस्मेट में ना आराम लिखा ही नहीं है. अरे, ऐसा क्यों सोचती हो मा, अब तो तुम्हारे पास जया जैसी बहु है. बस अपने घर के सारी जिम्मेदारियां उसको सौब दो और आराम करो. अरे, उसे नहाने, धोने, साफ सफाई करने से इसे फुरसत मिले, तभी तो घर का और कुछ काम कर पाएगी ना वो? हाँ? अरे, आज तो उसने बिलकुल हदी कर दिया है. नाइट गॉन पैनकर धरवाजा खोल दिया उसने. हाँ? एक बात बूरो, बिटा. मुझे वो कुछ ठीक नहीं लगती है. उसका जो सफाई को लेकर पांगल बने ना, वो बिलकुल अजीब है. आज तो मैने डॉक्टर से बूचा. और उने कहा कि OCD नाम की मरी के लक्षे नहीं, Obsessive Compulsive Disorder. Obsessive Compulsive Disorder? हाँ, बिटा. यह एक चिंटा का विकार है. इस विकार से गरस इंसान एक ही चीज़ को बार बार जाच करने की ज़र्दुरत नहसूस करता है. वो कुछ चीज़े तो ज़्यादा ही करता है, उसे ऐसे लगता है कि सब कुछ गंदा पड़ा हुआ है, और बस वो उसी साफसफाई में लगा रहता है. पेरी एक बात मानों बेटा, तुमना बहू को, इसे मनोचिकित सक को दिखा दू. मनोचिकित सक मा, जया कोई पागल थोड़ी नहीं है, मा. ठीक है, उसे साफसफाई का थोड़ा ज़्यादा शौक है, उसका मन करता है और क्लीन रहने का. अरे बेटा, मनोचिकित सक से मिलने का मतलब, हर वो इंसन पागल थोड़ी नहीं होता है. ठीक बेटा, मैं तुरी भलाई के लिए कह रही हूँ, इसकी बिमारी पंड़ने के बाद हमें कोई पच्टावा न करना पड़े, आगे तुम समझदारो, तुम समझ लो. ठीक है? मेरी बातों का असर अब को नहीं लगा? सासुमा को यकीन हो गया है कि मुझ में सच में कुछ गड़बर है. तीर बिलकुल निशानी पर लग रहा है. अरे बहु, मैं योगा क्लांस जा रहे हूँ, दर्वाज़ ठीक से बन कर देना. आशिक के साथ रंग लालिया, मना रही है? हाँ? आप इस वक्त यहाँ पर क्या करेंगे? तो भारी काली कर्टू के देखने के लिए भगवान ने मुझे यहाँ भेजा है, भेशरम कहीं कि? अरे मैं अपना पंप लेने आई थी, तो तो रोक असली चेहरा मेरे सामने आ गया. आटी जी. एक शब भी नहीं बोला. जब यह तुम्हारी जिंदगी में है, तो तुमने मेरे बेटे से शादी क्यों की? क्यों मेरे बेटे की जिंदगी परबार की तुमने, बचाओ! तो काश इस बुडिया को चुप कर आओ! अब मैं चुप नहीं होगी. मैं विकास को तुम्हारी काली कर्टूद के बारे में बता जूँगी. जया. लेकिन तुम भोगे. जाओ. जादा साथ में डिनर करेंगे? और यहां बातरूम में तुराई चलेगी. जया. जया. अरे भई नाश्ता लाओ यार. कितना वेट करा रही ओफिस के लिए लेट हो जाएगा मुझे. हाँ बना रही हो नाश्ता, पहले नहा के तो आओ. नहा के आजाओ मतलँ? अरे के तीन पे चार बार नहलवाओगी तुम मुझे? तुम्हारे कहने में रात को नाया तो तब्यत खराब होते होते हैं बची मेरी. अब अगर नहाओगा तो पकका भिमार पढ़ जाओगा. नाश्ता दो यार. क्या? तुम्हारी तब्यत खराब है? चलो जाओ, नहा कराओ. तुम्हें पता है जब हम बार पढ़ते हैं तो कितने जर्म्स आजाते हैं बॉडी में? जाओ, अभी नहा कराओ. जाओ नहीं तो में नाश्ता नहीं दूगी. जया! हाँ, आ रहे हो, क्या हुआ? क्या हुआ, चिल्लाव क्यों रहे? तुम्हें ये सारे कपड़े नीचे के फाला के रखे? अब दौने पढ़ेंगे दुबारा? अर्या, मेरे ट्राउजर मताओ कि कहा है? मुझे मेटें के लिए गाना है? वो मैने दौने डाल दी. तुम्हें? अर्य, कर्ली तो दोई थे तुम्हें? हाँ, लेकिन गंदी थे, तुम्हें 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 दौने डाल दी. चीके. जया, यह क्या है? इसके एक एक पर का है मुझें? अर्य, वो मैं छट की सफाई कर रही थी, तो मैंने यूस कर ली. अर्य, पाकलो का, तुम्हें दीमाग नहीं के तुम्हें? अर्य, एक एक मुझें के कैसे जांगा आपने ओफिस में? तुछे लाओ, क्यों रहा है? नहीं ख़रीद देना न, यार. अब मैं बोल रहा हूँ न, तुम्हें? ठीक है? प्रकाश? आज रात तक मुझे इन्वेस्टर्स की फाईल रेडी करके दे दो, आकि मैं चेक कर लो, इन्वेस्टर्स को सेंड कर सकूँ. ठीक है? चौँ. यह क्या क्या जाया तुमने? आप गुस्तों क्यों हो रहा हूँ? अज पूर इमा का शुक्दिन है. मुझे पदा था आप ओफिस से घर आकर नहाओ के ने. इसलिए इस पानी में मैंने गंगा जल मिलाया और आपको शुद्ध कर दिया. हटा मेरे सामने से. देख लो तुमारी कर्तूर. पूरा लाप्टॉप है भिगा दिया. अरे कितना इंपोर्टन लाप्टॉप है अगर मेरा लाप्टॉप बंद हो गया ना. मेरे बहुत सारे इंपोर्टन दॉक्यमेंट चले जाएंगे इसमें से. अब तलती हो गई तो हो गई चलाने से खीक तो नहीं हो जाएगी ना. जयाज. अरे तुम्हारी साथ सफाई से अलग भी एक दुनिया है. जहां से इस घर की रोटी चलती है जो मैं लाता हूँ इस लेप्टॉप के थुरू. तुम्हें पता कितने इंपोर्टन डॉक्यमेंट से इसके अंदर. अगर ये बंद हो गया ना. देखो, जिसका डर था वही हुआ. अब ये लैप्टॉप बंद हो गया. अब क्या करूँ मैं इसका? बिगड गया है तो सुधरवाल हो. वत्ती तो इंसान सही होती है ना. जोना कुछ भी अच्छा करने जाओ तो बुरा ही होता है. हलो. हाँ, प्रकाश. कल सुबह आट बजे मेरे घर आओ. मेरा लैप्टॉप खराब हो गया है. अब तो लैप्टॉप लेते आना और प्रोजेक्ट की फाइल भी लेते आना. क्या होगा सर आप इतने गुस्से में क्यो है? अरे, एक मेंटल से शादी करने की सजा भुगात रहा हूँ मैं बस? मेरा पूरा लैप्टॉप गंगाजल से नहला दिया उसने. सर, आप टेंशन मत लीजिए. मैं आ जाओंगा. उसका जो सफाय को लेगर पांगल पने ना, वो पिलकुल अजीब है. आज तु मैंने डॉक्टर से पोचा. उन्होंने कहा के OCD नाम की बिमारी के लक्षे नहीं है. आपसेसिव कंपलसर डिजॉडर. माने शायद सही कहा था. जाया के दिमान में कुछ तो गड़बड है. क्या वात है सर, आप इतने परिशान क्यों है? यार प्रकाश मैं, मैं जैय से तांग आ चुगा हूँ. और रोज सुबह उटके कोई ना कोई ऐसी हरकत कर देती जिससे मेरा मूर खराब हो जाता. मुझे था आज तक समझमन या है कि ऐसी औरत के साथ आखिर में रहूं तो कैसे रहूं? अगर आप इस तरह से परिशान रहेंगे तो तो यह आपकी सेहत के लिए अच्छा नहीं हो जाता. अब भाबी जी को थोड़ा वक्त दीजिए. अब भाबी जी को डिवोर्स देदीजिए. अरे क्या बात कर रहे हो यार तुम? सर उपर वाले ने आपको इतनी अच्छी जिंदेगी दी है, किसी चीज की कोई कमी नहीं है. आपको भी इसे अच्छी खुशी से जीना चाहिए ने सर. सर प्लीज, प्लीज बुरा मत मानियेगा. इस तरह घुट-घुट पर जीने से अच्छा है, मर जाना हो. शायद तुम सही सला दे रहो प्रकाश. शायद, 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 प्लीज प्लीज प्लीज. शायद, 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 तुम मेरे पिस्याव. बहुत दॉरले है, अभनेश कम अधम को एपने आप ठीक होने वाला है. सेना तूनों एक साथ अपने नए ठेकाने पर. इस्पिक्टर साप, मगिन मा करते ہलों को कड़ी से कड़ी सजा दिलवह तका. आपने सिंभरेए विकाजित. मा, तेरे अत्यारों को साधा दिल्वादी, मा में लेखु आपके, मा, तेरे पाल्स नहीं पाल्स हुआ। नहीं पाल्स हुआ।